नमस्ते। ENGINEERING DRAWING 2ND YEAR की जो तैयारी कर रहे हैं और आईटीआई में पढ़ रहे हैं और जिनका MECHANICAL GROUP है, उनके लिए चैप्टर इम्पोर्टेंट है। आज हम टाइप ऑफ स्क्रू THREADS तो पढ़ेंगे, इसके साथ विभिन्न प्रकार के जो स्क्रू उनके बारे में भी पढ़ेंगे। तो ये आपकी जो सेकेंड ईयर का सिलेबस है मैकेनिकल ट्रेड ग्रुप, ये इसमें 22 ट्रेड है। इनमें से अगर कोई आपकी ट्रेड है तो ये आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर ये 8 टॉपिक हैं, ये भी ध्यान से देख लीजिए। ये इलेक्ट्रिकल ग्रुप वालों के लिए है, आपके लिए नहीं है। तो हम स्क्रू के बारे में पढ़ते हैं पहले। जिस प्रकार बोल्ट को अस्थायी बंधन करते समय प्रयोग किया जाता है, उसी प्रकार स्क्रू भी एक अस्थायी बंधन में प्रयोग किए जाते हैं। ये निम्न 4 प्रकार के हैं: cap screw, machine screw, set screw और वुडन स्क्रू। कैप स्क्रू, इनका प्रयोग अधिक मजबूती के लिए किया जाता है। इनका व्यास 5 से 40 मिलीमीटर तक रखते हैं। यह नट के स्थान पर ढलाई द्वारा किए गए चूड़ीदार होल में कसा जाता है। ये स्क्रू कई प्रकार के होते हैं। इनका नाम इनकी कैप की आकृति के आधार पर रखा जाता है। ये निम्न प्रकार के हैं, जैसे round head screw, filter head screw, hexagonal socket screw और स्क्वायर हेड स्क्रू। ये आप 4 नाम याद रखें। ये मशीन स्क्रू दे रखें, ये राउंड हेड है, इसके पास में ये फिलिस्टर हेड स्क्रू है। फिर होता है मशीन स्क्रू, इसमें 2 से 20 मिलीमीटर व्यास में बनाकर 0 नंबर से 12 नंबर की श्रेणी में रखते हैं। इस स्क्रू में बहुधा पूर्ण लंबाई में चूड़ियाँ कटी होती हैं। इनका नाम भी इनके हेड की आकृति के आधार पर निर्भर करता है, जैसे ट्रस हेड स्क्रू, ये ट्रस हेड दे रखा है सबसे पहले। फिर है काउंटर संक, ये काउंटर संक दे रखा है। फिर बाइंडिंग हेड स्क्रू, ये बाइंडिंग हेड स्क्रू दे रखा है। सेट स्क्रू, इनको बिना शीर्ष का बनाते हैं, इनका हेड नहीं होता है। इनकी बॉडी में कसने के लिए खांचा होता है। ये दो वस्तुओं की संबद्ध शक्ति को रोकने के लिए ही प्रयोग किए जाते हैं। इनकी लंबाई व्यास की 3 गुना होती है। इनके हेड पर आंतरिक हेक्सागोनल या चौकोर होल भी होता है, जिसमें एलन की से इसे कसा जाता है। इन्हें हेडलेस स्क्रू के नाम से भी पुकारा जाता है। ये निम्न निम्न प्रकार के हैं। राउंड हेड स्क्रू, कॉन हेड स्क्रू, तो इनके ये पॉइंट के हिसाब से नाम दिए हैं, कॉन हेड स्क्रू और फ्लैट हेड स्क्रू और पिवट हेड स्क्रू, चौथा पिवट। राउंड, कॉन, नीचे फ्लैट और पिवट। वुडन स्क्रू, ये स्क्रू लकड़ी के टुकड़ों को जोड़ने के लिए काम में आते हैं। ये पेच स्टील या पीतल के बने होते हैं। इनके शीर्ष पर भी एक खांचा घुमाने के लिए बना होता है और इनका व्यास 1.5 मिलीमीटर से 10 मिलीमीटर तक होता है तथा ये 0 से 24 नंबर की श्रेणी में होता है। इनकी लंबाई है व्यास की छः गुना होती है। इनका किनारा कुछ तीखे ढलान में नुकीले बिंदु तक होता है, जिससे स्क्रू लकड़ी में आसानी से जा सके। तो round head screw, flat head screw और ओवल हेड स्क्रू, ये तीन तरह के स्क्रू दे रखे हैं। राउंड हेड, फ्लैट हेड और ओवल हेड स्क्रू। ये चार प्रकार के जो स्क्रू अभी हमने पढ़े थे, तो इसमें इन चारों को देखिए ये कैप की आकृति पे नाम रखा है, कैप स्क्रू। तो राउंड हेड स्क्रू सबसे पहला है, फिलिस्टर हेड स्क्रू ये वेरी इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम में पूछा गया है। हेक्सागोनल सॉकेट हेड, इसके अंदर ये षटभुजाकार खांचा कटा इसमें एलन की के द्वारा कसा जाएगा। और ये स्क्वायर हेड स्क्रू, ये भी हमने अभी देखा है, ट्रस हेड और काउंटर संक और बाइंडिंग हेड। ये SET SCREW हमने ये देखा अभी, एलन की और पेचकस स्क्रू ड्राइवर दोनों के द्वारा कसा जा सकता है, जिसमें हेक्सागोनल शेप का खांचा कटा होता है वो एलन की से कसे जाएंगे, और जिसमें सिंगल खांचा होता है वो स्क्रू ड्राइवर के द्वारा कसे जाएंगे। वुडन स्क्रू ये भी हमने देख लिया, इनकी आकृति कैसी होती है, राउंड, फ्लैट और ओवल। यांत्रिकी अभियांत्रिकी ENGINEERING में THREADS का विशेष स्थान है। चूड़ियों की सहायता से मशीन के दो अथवा दो से अधिक भागों को जोड़ा जाता है। इसके अतिरिक्त इन भागों का घूमना भी चूड़ियों पर आधारित होता है। किसी बेलनाकार या शंक्वाकार वस्तु की सतह पर हेलिक्स कोण पर समान आकार की रिज अथवा ग्रूव को चूड़ी कहते हैं। इन चूड़ियों को जब किसी वस्तु विशेष पर काटा जाता है तो उसका नाम भी इसमें सम्मिलित हो जाता है। जैसे स्क्रू पर कटी चूड़ियाँ स्क्रू थ्रेड कहलाती हैं।
तो ये स्क्रू चूड़ी के जो मूल तत्व हैं, इनके नाम याद रखना है। क्रेस्ट, चूड़ी का सबसे ऊपरी सिरा क्रेस्ट है। रूट, चूड़ी के ग्रूव का सबसे निचली सतह रूट कहलाती है। फ्लैंक, चूड़ी के साइड की जो सतह है टेपर, जहाँ पर क्रेस्ट और रूट मिलती है वो फ्लैंक कहलाती है। सबसे लघु व्यास, फिर पिच व्यास और फिर दीर्घ व्यास, और नॉमिनल डायमीटर सबसे बाहर वाला शाफ्ट का। तो इसमें आकृति रखें मूल तत्व। पिच की परिभाषा ये देखिए, दो बराबर वा, वाली चूड़ियों पर स्थित करस्पॉन्डिंग पॉइंट्स के मध्य अक्ष के समांतर दूरी को हम पिच कहते हैं। इसे पी द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। पिच लाइन, चूड़ियों की गहराई के मध्य से निकली रेखा को पिच रेखा कहते हैं। पिच डायमीटर, पिच रेखाओं पर पिच बिंदुओं के व्यास को पिच व्यास कहते हैं, जैसे पी डी द्वारा पिच सर्कल डायमीटर या पी डी। दीर्घ व्यास मेजर डायमीटर, किसी भी चूड़ीदार भाग के अक्ष के लंबवत मापा गया अधिकतम व्यास जो हो दीर्घ व्यास कहलाता है, इसे डी से द्वारा। लघु व्यास, किसी चूड़ीदार भाग के अक्ष के लंबवत मापा गया लघु व्यास है, इसे स्मॉल डी से प्रदर्शित करते हैं। चूड़ी की गहराई डेप्थ, तो ये दीर्घ व्यास में से लघु व्यास घटा के उसका आधा करेंगे तो थ्रेड की डेप्थ आ जाएगी। थ्रेड का एंगल किन्हीं दो सात सात मिले फ्लैंकों के मध्य बना कोण होता है, जैसे मैट्रिक थ्रेड में साठ डिग्री का होता है एंगल। फ्लैंक एंगल, चूड़ी कोण का आधा फ्लैंक कोण या लीड कोण कहलाता है। चूड़ी कोण थ्रेड एंगल का जो आधा भाग होता है वो लीड कोण कहलाता है। लीड, इसकी परिभाषा इंपॉर्टेंट है। किसी स्क्रू पर चलता हुआ नट एक चक्कर में जितनी दूरी चलता है वह उसकी लीड कहलाती है। सिंगल स्टार चूड़ी में लीड और पिच समान होते हैं। मल्टी स्टार चूड़ी में लीड पिच तथा नंबर ऑफ स्टार के गुणनफल के बराबर होती है। मल्टी स्टार में लीड बराबर होता है pitch into number of star, क्या डबल स्टार है या ट्रिपल स्टार है। हेलिक्स एंगल, हेलिक्स द्वारा पिच व्यास पर लंब के साथ बनाया गया कोण हेलिक्स कोण कहलाता है। तो ये थ्रेड की जो लीड है और उसको हम जब भाग देंगे पिच व्यास की परिधि से तो हेलिक्स कोण हम निकाल सकते हैं। देखो अब क्लासिफिकेशन ऑफ स्क्रू threads, बाह्य चूड़ी, आंतरिक चूड़ी, राइट हैंड चूड़ी, लेफ्ट हैंड चूड़ी, सिंगल स्टार चूड़ी और मल्टी स्टार चूड़ी। तो एक्सटर्नल थ्रेड इस प्रकार ये जॉब पर बनी हुई है।
शाफ्ट, बोल्ट, स्टड, स्क्रू आदि की सेंक पर बनी चूड़ियाँ बाह्य चूड़ी होती हैं। शाफ्ट पर, बोल्ट पर, स्टड पर और स्क्रू पर। इंटरनल थ्रेड, किसी खोखली जॉब की आंतरिक सतह पर बनी चूड़ी आंतरिक चूड़ी कहलाती है। ये किसी छिद्र, सॉकेट, नट आदि में चूड़ियाँ अंदर की ओर बनाई जाती हैं, आंतरिक चूड़ी। अब राइट हैंड थ्रेड देखिए, ये यदि किसी बोल्ट पर नट को क्लॉकवाइज घुमाने पर अक्षीय दिशा में आगे बढ़े तो इस प्रकार की चूड़ी राइट हैंड थ्रेड कहलाती है। जब हम क्लॉकवाइज घुमाते हैं तो वो अपनी अक्षीय दिशा में आगे बढ़े तो राइट हैंड थ्रेड कहलाएगी। फिर लेफ्ट हैंड थ्रेड में यदि किसी बोल्ट पर नट को एंटी क्लॉकवाइज घुमाने पर अक्ष दिशा में आगे बढ़े तो वह चूड़ी लेफ्ट हैंड थ्रेड कहलाती है। ये इसका ये स्वरूप है figure. Single star thread, single star चूड़ी में पिच तथा लीड समान होती है, अर्थात सिंगल स्टार चूड़ी में नट को एक बार आगे घुमाने पर वह पिच के बराबर आगे बढ़ती है। स्क्रू पर चूड़ियाँ हेलिक्स के रूप में बनी होती हैं। ये सिंगल स्टार थ्रेड का फिगर है। मल्टी स्टार थ्रेड के देखिए, जब नट को एक बार घुमाने पर उसकी पिच की दो गुना, तीन गुना या और अधिक आगे चलाना हो तो मल्टी स्टार चूड़ी काटनी पड़ती है। इस प्रकार मल्टी स्टार चूड़ी में अधिक अक्षीय गति प्राप्त होती है। मल्टी स्टार चूड़ी में किसी बेलनाकार भाग पर दो या दो से अधिक हेलिक्स चक्र एक चक्र में बने होते हैं। तो मल्टी स्टार देखिए, डबल स्टार थ्रेड में ऊपर एक पिच है, नीचे डबल स्टार लीड कितनी होगी, टू पी के बराबर, इतना इतना आगे चलेगा एक चक्कर में। इसमें देखिए पिच तो पी है, लेकिन ट्रिपल स्टार थ्रेड के अंदर ये तीन पिच के बराबर एक चक्कर घुमाने पर आगे बढ़ेगा अपनी अक्ष दिशा में। स्क्वायर डबल स्टार चूड़ी ये है और एक में ट्रिपल स्टार चूड़ी ये है। अब ये देखिए सबसे पहले वी थ्रेड, वी चूड़ी का जो आंतरिक कोण है साठ डिग्री होता है। इसका ऊपरी क्रेस्ट और आधार दोनों शार्प होते हैं। वी चूड़ी का उपयोग बंधक और लॉकिंग युक्तियों में किया जाता है। ये निम्न प्रकार की है। ब्रिटिश स्टैंडर्ड विथवर्ड चूड़ी, B S W thread, British standard Whitworth thread, B S W thread. इस चूड़ी का आविष्कार सन 1941 में सर जोसेफ विटवर्थ ने किया था। इस प्रकार की चूड़ी में प्रत्येक व्यास पर अलग अलग संख्या में चूड़ियाँ निर्धारित की जाती हैं तथा इन चूड़ियों को कनाडा, ग्रेट ब्रिटेन, अमेरिका में अपनाया जाता है। इसका प्रयोग आमतौर पर नट बोल्टों पर किया जाता है। इसका जो एंगल है पचपन डिग्री होता है, गहराई पॉइंट सिक्स पिच होती है और पिच का ये फार्मूला रखा है वन अपॉन प्रति इंच चूड़ी, T P I, thread per inch.
और त्रिज्या है point one three seven three into pitch. Radius या British standard Whitworth thread, H और एच स्मॉल और रेडियस दे रखा है, ये ऐसे शो करना है, पचपन डिग्री एंगल शो करना है। अब ब्रिटिश एसोसिएशन थ्रेड, इस चूड़ी की पिच निकालते समय पॉइंट नाइन घात नंबर ऑफ चूड़ी का सूत्र उपयोग करते हैं। जैसे बी ए नंबर पर दो चूड़ी की पिच एवं बी ए नंबर पर चार चूड़ी की पिच निम्न प्रकार की होगी। बी ए नंबर दो के लिए पिच पॉइंट नाइन का घात दो लगा करके पॉइंट एट वन हो जाएगी। बी ए नंबर फोर के लिए पिच पॉइंट नाइन की पावर फोर लगाएंगे तो ये पॉइंट सिक्स सिक्स मिलीमीटर हो जाएगी। इस थ्रेड का जो एंगल है सैंतालीस पॉइंट पाँच डिग्री होता है, साढ़े सैंतालीस डिग्री। इस प्रकार चूड़ी का उपयोग छोटे उपकरण जैसे घड़ी, छोटे स्क्रू आदि में किया जाता है। सभी प्रकार के ब्रिटिश एसोसिएशन चूड़ियाँ इंच प्रणाली में होती हैं। ब्रिटिश स्टैंडर्ड फाइन थ्रेड, इन चूड़ियों की प्रोफाइल बी एच डब्ल्यू पचपन डिग्री वाली होती है, पर अंतर ये होता है कि बी एस एफ चूड़ी की पिच समान व्यास की तथा बी एच डब्ल्यू चूड़ी की पिच से अधिक परिशुद्ध होती है। बी एस एफ चूड़ियों का प्रयोग मुख्य रूप से ऑटोमोबाइल, एयरक्राफ्ट, परिशुद्ध मैकेनिज्म मैकेनिज्म वाली मशीनों में किया जाता है। इन चूड़ियों का पिच छोटा होने के कारण कोर व्यास या प्रभावी व्यास बड़ा होता है। तो ये मैट्रिक थ्रेड दे रखा है, एंगल साठ डिग्री शो कर रखा है। मैट्रिक थ्रेड में जो क्रेस्ट और रूट है वो बिल राउंड में नहीं होंगे, फ्लैट में है। वर्गाकार स्क्वायर थ्रेड में देखिए इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों। वर्गाकार चूड़ी स्क्रू चूड़ी के एक सामान्य रूप है। इस चूड़ी का प्रयोग गति अथवा शक्ति परीक्षण में किया जाता है, जैसे vice handle, screw jack, compound slide इत्यादि में। चूड़ी वर्गाकार काट में होती है। इस चूड़ी में फ्लैंक चूड़ी की अक्ष में लंबवत होती है। ट्रेपेजिडल थ्रेड, इस प्रकार चूड़ी का आकार वर्गाकार या वी आकार का न होकर समलंब जैसा होता है। इन चूड़ियों का उपयोग अधिक गति और शक्ति पारिश्रम के लिए किया जाता है। समलंबाकार चूड़ियाँ निम्न प्रकार की होती है। इसमें सबसे पहले आती है बटरस थ्रेड। इन चूड़ियों की आकृति त्रिभुज जैसी होती है, जिसमें एक फ्लैंक चूड़ी की अक्ष के लंबवत तथा दूसरी पैंतालीस डिग्री पर होती है। इस चूड़ी का प्रयोग ऐसे भागों पर किया जाता है जहाँ शक्ति पारेषण के दौरान दाब चूड़ी में केवल एक फ्लैंक पर कार्य करता है। Power press, carpentry vice, ratchet इत्यादि में बटरस चूड़ियाँ पाई जाती हैं। तो ये एक सिरा जो है तो स्ट्रेट है और एक इंक्लाइंड है, और एंगल कितना है इसमें 45 डिग्री, और H is equal to P के बराबर होगा।
एक्मे थ्रेड, ये भी इम्पोर्टेंट है, परीक्षा में कई बार पूछी गई है एक्मे थ्रेड और स्क्वायर थ्रेड। इन चूड़ियों की आकृति वर्गाकार चूड़ी से मिलती है। चूड़ी के जो एंगल उनतीस डिग्री होने के कारण इसका प्रयोग ऐसे स्थान पर किया जाता है जहाँ इसके साथ नट शीघ्र सा लगाना हो, जिसे लेथ मशीन में हाफ नट चूड़ियाँ काटते समय लगाना पड़ता है। इसके अतिरिक्त इन चूड़ियों में भी बहुत मजबूती होती है तथा अधिक भार सहन कर सकती है। यही कारण है कि मैकेनिकल जैक में इन्हीं चूड़ियों का प्रयोग किया जाता है। और इसके जो ये देखिए एंगल उनतीस डिग्री शो करना है और क्रेस्ट में जो फ्लैट सरफेस है उसकी जो टी दे रखा है point three seven zero seven P होना चाहिए। क्रेस्ट और रूट की जो लंबाई अक्ष के समांतर। नकल थ्रेड ये अर्धवृत्ताकार आकार की होती है, ऐसे स्थान पर किया जाता है जहाँ अधिक वजन को खींचना पड़ता हो, जैसे रेलवे कैरेज को आपस में जोड़ने वाले पेच में चूड़ियाँ काटी जाती है। इन चूड़ियों को बनाते समय रेडियस फॉर्म टूल बनाकर कार्य किया जाता है। तो आर बराबर पॉइंट टू फाइव पी, एक सेंटर लाइन पे पॉइंट टू फाइव पी के बराबर डिस्टेंस पर पॉइंट लगाकर ये रेडियस बनाएंगे, एक तरफ नीचे एक तरफ ऊपर। पाइप थ्रेड, पाइप चूड़ी का उपयोग पाइप फिटिंग की सहायक सामग्री जैसे कोक, वाल्व इत्यादि की फास्टनिंग में किया जाता है। ये चूड़ियाँ एक बटा आठ, एक बटा चार, एक, डेढ़ इंच, छः इंच, चौबीस इंच के साइज में मिलता है। इन चूड़ियों पिच जो होता है पॉइंट नाइन जीरो सेवन से two point three zero nine millimetre के मध्य होता है पाइप। तो ये पाइप चूड़ी है, इसमें एच, स्मॉल एच और आर दोनों दे रखे हैं और चूड़ी का जो एंगल है पचपन डिग्री। सैद्धांतिक गहराई, वास्तविक गहराई, रूट तथा क्रेस्ट की त्रिज्या, ये तीनों चीज़ दे रखी है इसमें, ये याद, याद रखना है। अब कन्वेंशन ऑफ थ्रेड, हम ड्राइंग में थ्रेड को कैसे दर्शाएंगे। जो ऊपर वाला फिगर है ये तो इसका जो है ओरिजिनल आपको भी दिखाई दे रहा है थ्रेड का, लेकिन ड्राइंग में हम ये सी में जो दे रखा है इस प्रकार दर्शाएंगे। और साइड से हम देखेंगे कि इस पर एक्सटर्नल थ्रेड है तो अंदर ये कटा हुआ सर्कल बनाना है, रूट डायमीटर जो है वो पूरा नहीं बनना है। और इधर इंटरनल थ्रेड है तो ऊपर वाला ये जनरल जब हम देखते हैं थ्रेड पर तो इस प्रकार दिखाई देती है, लेकिन ENGINEERING DRAWING में हम जब बनाएंगे इंटरनल थ्रेड को तो ये इसका सेक्शन करके दिखाया गया है, दो लाइनें शो करनी है। और इसमें जो रूट डायमीटर है बड़ा है इसलिए रूट डायमीटर बाहर है, तो इंटरनल थ्रेड में रूट डायमीटर बाहर की तरफ तीन चौथाई तक बनाना है, पूरा नहीं बनाना है। डिजिग्नेशन स्क्रू थ्रेड्स, चूड़ियों के जो नामांकन है चूड़ी के प्रकार तथा उनके दीर्घ व्यास के आधार पर किया जाता है। दीर्घ व्यास के साथ पिच लिखनी भी आवश्यक होती है।
जैसे M twenty into one point five, इसका मतलब है दीर्घ व्यास का डायमीटर बीस है और पिच एक पॉइंट पाँच मिलीमीटर है और एम मैट्रिक का है और एल एच अगर लिखा है तो लेफ्ट हैंड थ्रेड है और एच लिखा है तो राइट हैंड थ्रेड है। विभिन्न ढांचों, मशीनों व अन्य इंजन उत्पादों में अस्थायी रूप से जोड़ने में स्क्रू फास्टनर का प्रयोग किया जाता है। इसका काम यह है कि पार्ट्स और फास्टनर को बिना हानि पहुँचे पार्ट्स को अलग किया जा सके। नट बोल्ट स्क्रू या बिना थ्रेडिंग के फास्टनर जैसे की, क्वार्टर इत्यादि प्रमुख हैं। स्क्रू थ्रेड बाह्य आंतरिक रूप में एक यूनिफॉर्म सेक्शन के सिलेंड्रिकल या कॉनिकल भाग पर बनाया गया हेलिकल प्रोजेक्शन थ्रेड कहलाता है। ये हमने स्क्रू थ्रेड के जो विभिन्न फॉर्म है ये अभी हमने पढ़े थे, आप फिर से देख लीजिए इसको। एक्सटर्नल थ्रेड और इंटरनल थ्रेड में क्रेस्ट कहाँ पर है, रूट कहाँ पर है, डेप्थ कौन सी है, फ्लैंक कौन सी है, माइनर डायमीटर, पिच डायमीटर और मेजर डायमीटर, ये सारे आपको शो करने हैं। ये इनकी परिभाषा देखिए, आप इनको उतार लीजिए स्केच बुक में इनका फिगर और ये सारे आप नोट कर लीजिए। मेजर डायमीटर, फिर minor diameter, pitch diameter, crest, root, flank, thread कोण, depth of thread, pitch, slope of thread, lead, ये इसके ग्यारह भाग हैं। आंतरिक screw thread, internal screw thread या सुराख में काटे गए थ्रेड, बाहरी screw thread, external screw thread. तो ये विभिन्न प्रकार के अभी हमने देखे थे इसको। सिंगल स्टार थ्रेड में लीड बराबर पिच होती है, डबल स्टार में लीड बराबर टू इंटू पिच होती है और ट्रिपल स्टार में lead three times of the pitch होती है। और इनके ये राइट हैंड थ्रेड और लेफ्ट हैंड थ्रेड शो कर रखी है। ये आपके single star, double star, Acme triple star, triple star, square, double star. तो इसमें single star, double star, triple star को हम कैसे शो करेंगे ये दिखा रहे हैं। थ्रेड टाइप ऑफ थ्रेड्स में इसमें निम्न V thread, British standard Whitworth thread, ये हमने अभी देखी थी। इसका एंगल पचपन डिग्री होता है। यदि पिच पी माने हैं तो इसकी जो आभासी ऊंचाई एच पॉइंट नाइन सिक्स होती है और वास्तविक गहराई जो होती है एच बराबर पॉइंट सिक्स फोर पी होती है, ये याद रखना। एक बटा दो इंच बी एच डब्ल्यू का अर्थ है चूड़ी का व्यास एक बटा दो इंच है तथा बारह चूड़ियाँ प्रति इंच है।
इन चूड़े का प्रयोग नट बोल्ट और पेचों में किया जाता है। ये ब्रिटिश स्टैंडर्ड फाइन थ्रेड है, इसका भी एंगल पचपन डिग्री होता है। ऑटोमोबाइल, हवाई जहाज़, अन्य फाइन मैकेनिज्म में किया जाता है। तो British standard Whitworth thread very important है। ब्रिटिश एसोसिएशन थ्रेड, इसका एंगल साढ़े सैंतालीस डिग्री होता है, अभी बताया था हमने। और एक इंच बी ए थ्रेड का आता है, बी ए थ्रेड जिनका मेजर डायमीटर एक इंच है। मैट्रिक थ्रेड का कोण साठ डिग्री होता है, ये भी हमने देखा था। Fine series, normal series, coarse series. ये स्क्वायर थ्रेड दे रखा है, ये बटर थ्रेड दे रखा है, ये हमने पढ़ा था। ट्रिपोजियल ये थ्रेड पढ़ा था। एक्मे थ्रेड, एक्मे थ्रेड का एंगल उनतीस डिग्री होता है, अभी हमने पढ़ा था। नकल थ्रेड ये हाफ रेडियस की साइज में होगा। और ये बटर थ्रेड, ये विभिन्न प्रकार के मशीन स्क्रू दे रखे हैं, ये अभी हमने देखे थे। सेट स्क्रू, सेट स्क्रू ये बिना शीर्ष के होते हैं। इनकी बॉडी कसने के लिए खांचा बना होता है। ये दो वस्तुओं की संबंध शक्ति को रोकने के लिए प्रयोग किया जाते हैं। इनकी लंबाई व्यास के तीन गुना होती है। इनके हेड पर आंतरिक हेक्सागोनल या चौकोर होल भी होता है, जिसमें एलन की से इसे कसा जा सके। हेडलेस स्क्रू ये भी हमने देखे थे। इनके जो पॉइंट है राउंड, कॉर्न, फ्लैट और पिवट। फिर वुडन स्क्रू ये हमने अभी देखा था, पहले देख चुके हैं। वेड स्क्रू देख रखे हैं। ये मशीन स्क्रू ये भी हमने अभी देखा था। ये सेट स्क्रू हेडलेस ये भी हमने देख लिया था, वापस आ गए हैं। वुडन स्क्रू ये भी हमने अभी देखा था। ये क्रेस्ट और ये इनके जो है पार्ट्स थ्रेड के जो ये हमने देख लिया था। इनके सारा डायमीटर आप देख लीजिए। पिच की परिभाषा, पिच रेखा, pitch diameter, major diameter, minor diameter, depth of thread और थ्रेड का एंगल, फ्लैंक कोण, हेलिक्स कोण, ये सब हेलिक्स कोण का देखो फार्मूला, चूड़ी की लीड और पिच व्यास की परिधि। अब ये बाह्य चूड़ी दे रखी है, उसके बाद ये आंतरिक चूड़ी दे रखी है और ये राइट हैंड थ्रेड का ये फिगर दे रखा है। जब हम क्लॉकवाइज घुमाएं तो अक्ष दिशा में आगे बढ़ें और लेफ्ट हैंड थ्रेड में जब हम एंटी क्लॉकवाइज में घुमाने पर आगे बढ़ें। ये सिंगल स्टार थ्रेड है और इसके बाद ये मल्टी स्टार थ्रेड में डबल स्टार, ट्रिपल स्टार और स्क्वायर डबल स्टार और एक में ट्रिपल स्टार थ्रेड है।
ये वी थ्रेड के बारे में अभी हमने पढ़ा था। ब्रिटिश एसोसिएशन थ्रेड के बारे में हम पढ़ चुके हैं, वापस आ गए हैं। इसका ब्रिटिश स्टैंडर्ड फाइन थ्रेड का पचपन डिग्री है, ध्यान रखना। मैट्रिक थ्रेड का एंगल सिक्सटी डिग्री होता है। आपको कैपिटल एच आभासी और एक्चुअल डेप्थ ये दोनों याद रखनी है और एंगल याद रखना है। वर्गाकार थ्रेड ये हमने अभी देख लिया था। समलंबाकार चूड़ी ये मैं वापस देख रहे हैं, बटर थ्रेड आ गया ये। एक्मे थ्रेड का वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको आप ज़रूर बना कर देख लें, उनतीस डिग्री एंगल होता है। और जो फ्लैट सरफेस है ऊपर क्रेस्ट और रूट की, उसकी लंबाई point three seven zero seven P है। और थ्रेड की जो डेप्थ है H point five P plus point two five है। ये नकल थ्रेड वेरी इंपॉर्टेंट, ये भी आती है हाफ राउंड में। पाइप थ्रेड, ये पाइप थ्रेड के बारे में अभी पढ़ा हमने, ये फिगर भी हमने देख लिया है। डेजिग्नेशन ऑफ स्क्रू थ्रेड्स, ये डेजिग्नेशन ऑफ स्क्रू थ्रेड्स, ये फिगर याद रखें, इसमें कुछ इलेवन भाग हैं इसके, उन सब के नाम आपको याद रखने हैं। ये भी हमने देख लिया है। और आगे चलते हैं थोड़ा सा। ब्रिटिश एसोसिएशन थ्रेड, वर्गाकार थ्रेड, ये वर्गाकार, ये अब आ जाइए ट्रेपेजॉइडल थ्रेड्स, ये नक्कल थ्रेड आ गई है, एक्मे थ्रेड वापस देख लीजिए, बटर थ्रेड। अब ये देखिए इसको नामांकन डेजिग्नेशन थ्रेड। चूड़ियों को उनके मेजर व्यास और चूड़ियों के प्रकार से नामित किया जाता है। इसके अतिरिक्त मेजर व्यास के साथ पिच भी लिखी जाती है। यदि पिच नहीं लिखी जाती है तो उसे कोर्स पिच माना जाएगा। यदि ऐसे जैसे एम ट्वेंटी चूड़ियाँ, ये मैट्रिक चूड़ियाँ, इनके मेजर व्यास बीस मिलीमीटर है, इसकी पिच कोर्स है जो top two point five millimetre है। M twenty into one point five लिखेंगे। और द चूड़ी में यदि एल एच और आर एच नहीं लिखा है तो उसे राइट हैंड थ्रेड माना जाएगा। मल्टी स्टार चूड़ी में उनकी स्टार की संख्या लिखी होती है, M twenty into one point five triple star ये लिखा होगा। ये एक्सटर्नल स्क्रू थ्रेड, ये एक प्रकार का स्टड दिया है, स्टड के दोनों तरफ थ्रेड है, उन पर बाह्य चूड़ी होती है। और इसका जो साइड भी है इसमें कोर डायमीटर तीन चौथाई बनाता है। इंटरनल थ्रेड, इसमें कोर डायमीटर बड़ा होता है इसलिए कोर डायमीटर बाहर आ गया है और इसको भी तीन चौथाई बनाया जाता है, पूरा नहीं बनाया जाता है।
ये सारे जो भाग हैं अभी हमने देख लिए थे, इनकी परिभाषाएँ देख अच्छे से पढ़ लीजिए, इसको नोट कर लीजिए, डेजिग्नेशन याद रखें इनको। ये अब B S W thread, American standard thread, ये B A thread, system international metric thread, buttress thread, square thread, Acme thread और नकल थ्रेड। ये इसमें आपकी सीट पर इस प्रकार आप इसको तैयार कर सकते हैं। आपको ENGINEERING DRAWING में आपको केवल थ्रेड्स बनानी है, इनके बारे में विवरण कुछ भी नहीं लिखना है थ्योरेटिकल, आपको केवल चित्र बनाना है। ये सभी प्रकार की थ्रेड्स आपको अपनी स्केच बुक में बनानी है। इनकी शेप देखकर इनका एंगल याद रखना है। इसमें कैपिटल एच और स्मॉल एच दे रखा है। अब ये एलिमेंट्स ये हमने अभी बताए थे, ये भी याद रखने हैं, इंटरनल थ्रेड और एक्सटर्नल थ्रेड। ये राइट हैंड थ्रेड का ये डायरेक्शन क्लॉकवाइज और ये लेफ्ट हैंड थ्रेड का एंटी क्लॉकवाइज शो करना है। और ये ड्राइंग के अंदर ये जब इसको साइड से देखेंगे तो inner circle is thin and broken होना चाहिए एक्सटर्नल थ्रेड के लिए। कन्वेंशन ऑफ इंटरनल थ्रेड में ये इसका कोडामीटर बड़ा तीन चौथाई कटा हुआ है, ठीक, तीन चौथाई बनाना है, एक चौथाई कटा हुआ है। तो ये convention of internal thread right hand side में दे रखा है। अब ये सिंगल स्टार, डबल स्टार और ट्रिपल स्टार ये किस प्रकार शो किया है, ये आपको इसमें सबसे पहले लीड इक्वल टू पी के बराबर है, लीड टू पी के बराबर है, लीड बराबर थ्री पी के बराबर है। अब British standard with weld thread का देखिए, D point nine six P और डी स्मॉल डी है पॉइंट सिक्स फोर पी और R point one three seven five P. B S W thread का चित्र और एंगल पचपन डिग्री। फिर है सेलर थ्रेड, इसमें क्रेस्ट और रूट राउंड नहीं होंगे, रेडियस नहीं होगा, फ्लैट है। और इसमें capital D point eight six P है और small D point six four P है और एंगल सिक्स डिग्री शो करना है। ब्रिटिश एसोसिएशन थ्रेड के अंदर आपको क्रेस्ट और रूट राउंड शो करना है, पिच शो करना है और स्मॉल डी का मान one point one three six P और कैपिटल डी का मान one point one three six P है और small D zero point six P show करना है। बी ए थ्रेड का बता दिया। अब मैट्रिक थ्रेड, इसमें भी क्रेस्ट और रूट रेडियस में नहीं आएँगे, फ्लैट होंगे, एंगल सिक्सटी डिग्री होगा और capital D point eight six P है और small D point six four P है। फिर आपको ये नकल थ्रेड का फिगर बनाना है स्केच बुक में, तो एक सेंटर लाइन खींच करके पॉइंट जी आर बराबर पॉइंट टू फाइव पी की दूरी पर आप पॉइंट लगा देंगे। पिच आप तीस मिलीमीटर मान सकते हैं और इस प्रकार से एक तरफ ऊपर रेडियस बना दो, एक नीचे की तरफ हाफ रेडियस सर्कल बना दें।
फिर स्क्वायर थ्रेड को इस प्रकार से बनाना है। फ्रेंड स्केच आ जाए एग्जाम में, इंपॉर्टेंट है। डी डेप्थ है 90 डिग्री, पिच कहाँ से कहाँ तक शो करनी है, और थ्रेड की जो लंबाई है 0.5 पी है और गहराई भी 0.5 पी है, दोनों बराबर हैं। ये बटर थ्रेड इसके अंदर कैपिटल डी पी के बराबर लेंगे, अगर पिच तीस दे रखा है तो तीस हो जाएगी, और small D point seven five P. Acme thread का ये सिंपल आप देख लीजिए ऐसा बनाना है। आ, इसकी थ्रेड की करें point five P plus point two five millimetre और फ्लैट सरफेसेस की जो है सी का मान point three seven zero seven P होगा और एंगल उनतीस डिग्री। अब ये type of grub screw and set screw के एक साथ दे रखा है। आप स्केच बुक में इस प्रकार से सारे एक साथ बना लें, लिखना कुछ भी नहीं है, वर्णन कुछ नहीं करना है। कप पॉइंट तो नीचे इसके जो टेल में ये कप टाइप है, फ्लैट है तो नीचे इसका जो टेल है फ्लैट है, ओवल पॉइंट है तो ओवल रेडियस में, full dog point, half dog point, cone point, hexagonal socket head screw, इसमें एलन की द्वारा कसा जाएगा ये लास्ट वाला। फिर ये SET SCREW जो है ये हेड की आकृति के अनुसार इनके नाम दिए हैं। सबसे पहले राउंड हेड, राउंड और कप हेड, फिर सिलेंड्रिकल और चीज़ हेड, ये वेरी इंपॉर्टेंट है, फिलिस्टर हेड ये वेरी इंपॉर्टेंट है, और काउंटर संग हेड ये इंपॉर्टेंट है, और राउंड काउंटर संग, ये सारे स्क्रू ड्राइवर के द्वारा कसे जाएंगे। स्क्वायर हेड है और square head with collar head, collar भी है इसमें। तो ये SET SCREW और ग्रब स्क्रू, आप एक थ्रेड की सीट बनाइए, एक ग्रब स्क्रू की सीट बनाइए और एक SET SCREW की सीट बनाइए। तो इनमें से कोई न कोई एग्ज़ाम में ज़रूर आएगा। आप अच्छी तरह से इसकी तैयारी करें। थ्रेड्स के बारे में ज़रूर पूछेंगे। Free hand, thank you.